छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव निकट है। नेताओं द्वारा आरोप और प्रत्यारोप का दौर चल रहा है। प्रदेश में नशे को लेकर भी सियासत छाई हुई है। प्रदेश के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने नशा मुक्ति अभियान चलाए जाने की बात कही है। तब से भाजपा लगातार कांग्रेस सरकार पर हावी है। इसी कड़ी में कांग्रेस के संचार प्रमुख सुशील आनंद शुक्ला ने भाजपा पर नशाबंदी को लेकर हमला बोला है। साथ ही उन्होंने भाजपा के नेताओं पर भ्रष्टाचार के आरोप भी लगाए हैं।
जब जब नशेबंदी की बात आती है, भारतीय जनता पार्टी तिलमिला जाती है। आपको याद होगा कि जब हुक्का बार बंद किया गया था तो भारतीय जनता पार्टी का हर छोटा बड़ा नेता उसका विरोध किया था। दरअसल नशे के कारोबार में भारतीय जनता पार्टी के लोग सीधे संलिप्त हैं और जब जब नशेबंदी की बात आती है, उसमें कड़े कार्रवाई की जाती है तो इनके पेट पे लात पड़ता है। आप देखिए कि छत्तीसगढ़ में शराबबंदी की बात भारतीय जनता पार्टी के लोग क्यों करते हैं? ताकि ये शराब की तस्करी कर सके। और अभी तक जितने लोग भी पकड़ाए हैं शराब के तस्कर में, और उसमें तो राजनीतिक दल की संबद्धता की बात आती है तो पंचानवे फीसदी लोग भारतीय जनता पार्टी से कहीं न कहीं जुड़े हुए हैं। कहीं भाजयुमो का बालोद का उपाध्यक्ष रहता है, कहीं भाजयुमो का मुंगेली का अध्यक्ष रहता है, तो कहीं भारतीय जनता पार्टी के I T प्रकोष्ठ का प्रदेश महासचिव रहता है, राजनांदगांव में पकड़ाता है, बलौदा बाजार में पकड़ाता है। तो भारतीय जनता पार्टी के लोग नशे के कारोबार में संलिप्त हैं और जब जब नशे के कारोबार पे नकेल कसी जाती है, भारतीय जनता पार्टी तिलमिला जाती है। दरअसल इनका आर्थिक स्रोत बंद होता है। भारतीय जनता पार्टी कुछ भी कर ले, कोई भी कवायद कर ले, भारतीय जनता पार्टी के सारे नेताओं के ऊपर में पंद्रह साल तक भ्रष्टाचार, जनता को परेशान करने, जनता में भयादोहन करने का आरोप है। भारतीय जनता पार्टी के सारे के सारे नेता दागदार हैं। इसको बदलेंगे उसको लाएंगे। ताश में बावन ही पत्ते होते हैं, इनके बावन के बावनों पत्ते दागदार हैं। किसी भी चेहरे को बदलने सारी कवायदें फिजूल साबित होगी। भारतीय जनता पार्टी अब की बार छत्तीसगढ़ में